इनकालो है निकालो है पर दिखते हैं के बाद में लोग हमें तोप देंगी इंग नत्य करना पदा पड़ेगा हमको यह पाईब कुछ दूस्ना भालू को खोगन से पड़े विटौण आफ ऐसाज़ा आप के खोगालो हाई देना है खोगन आप तेसे पाउए तो गाइस मुझे बहुत ध्यान रखना पड़ेगा कि किनारे कभी कभी मिट्टी के अंदर साप बेख और यहां पर कितनी सारी मिट्टी है आप देख सकते हैं तो गाइस हम इसके अंदर बैठ चुके हैं अब गाइस हमको यह लोग बाहर से मिट्टी से तोप देंगे उम कि अवर से माइस कि अंदर आएसे बैटूँ का मतलब की पैर फॉल्ड भी रही कर पाऊंगा इस तब हैसे इस गोड़िवा खहुत वाइस इतना वजन लग रहा है उपर से मिट्टी ही ए लेकिन गाइस जान निकली जा रही है लेकिन काइस जान निकली जार रही हैं यहां पर सांक लेने बहुत ही मुस्किल पड़ रहा है लेकिन और थोड़ी दर रुक कर देखता हूं कैसा क्या होता है लेकिन सांक लेने में तो काफी यदा में पड़ रही है इतना वजन डीला रख दिया है कुछ कहने को नहीं मैं आपको एक बाइए एक्सपीरेंस बताता हूं इसके अंदर का अगर आपको मिट्टी के अंदर तो तो हाथ नहीं इधर कर सकते हैं ना पैर की दर कर सकते हैं तो जॉइन कर रखा है ऐसे तो गई भी हिल तो पाई नहीं अगर इसको 24 गंटे तक कर दिया यह तो आदमी घ्र जाहनी निकल जाएगी आप देख सकते हैं मैं किदर भी हिल भी नहीं हो खादी सीर इतना हिल रहा है मेरा और कुछ भी नहीं अब इसको मेरा बन करा है कि बाहर निकलू फटाबट से गाइस मुझे निकालो भाय निकालो निकालेंगे तो हमारा पहार हर चुका है अगर हम न निकाला यहलती से तो हमारा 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 हमा कि अगर इंसान को और अधिक मतलब कि इतना इतना तौफ दिया इसके अंदर तो गाई जुका निगलना इंपॉसिबल हो जाएगा तो आपको कुछ एक्सपेरियंस में बताया हूं कि अगर मिट्टी के नतौफ दिया तो कैसा फील होता है तो आप लोग इस वीडियो के लाइ